नमस्कार दोस्तों, मैं शिवशंकर। कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है 10.5 एक्सरसाइज class9th का। क्या बोल रहा है, पढ़ते हैं। A chord of a circle, एक कॉर्ड है सर्कल का और बोल रहा है वो इक्वल है किसके, टू इट्स रेडियस के। तो ये देखो ए बी मैंने एक कॉर्ड ले लिया और रेडियस हो गई ए ओ और ओ बी, दोनों रेडियस हैं। तो ये बोल रहा है कॉर्ड ऑफ ए सर्कल जो है इक्वल है रेडियस के, तो मैंने ये कॉर्ड ले लिया और रेडियस के इक्वल और एक ट्रायंगल बना ली मैंने ऑफ ए सर्कल। अब बोल रहा है find the angle subtended by the chord, इस कॉर्ड के साथ एंगल फाइंड करना है कहाँ का, at a point on minor arc, minor arc का। तो minor arc तो ए से बी तक है, इधर वाली, ठीक है। इस पे मान लो कहीं पर भी एक पॉइंट ये है, ठीक है, minor arc के साथ। तो minor arc के साथ मैं इस तरीके से बना दूंगा, ए ऐसे और ऐसे, यानी इस पॉइंट को कुछ भी मान लो आप, ए बी हम सी मान लेते हैं इसको, ठीक है। तो ए सी बी वैल्यू निकालनी है, ये वाली एंगल ए सी बी की। फिर दूसरा क्या बोल रहा है, and also at a point on major arc. Major arc कौन सी है, ये इधर वाली, ठीक है, इधर वाली। तो यहाँ पे भी हम कोई पॉइंट ले लेते हैं, मान लो आप यहाँ पे ले लिया कोई पॉइंट, ठीक है। तो मैंने ए से इसको मिला दिया, इधर बी से भी इसको मिला दिया, ये हमारा हो गया डी मान लो ये वाला पॉइंट। तो एक ये निकालना है हमें, ठीक है। ये दो वैल्यूज़ हमें निकालनी है। अब कैसे निकालेंगे, देखो हमें कोड दिया हुआ है ए बी और रेडियस भी इसके इक्वल है ओ ए और ओ बी। तो ओ ए बी जो ये ट्रायंगल बन रही है ये कौन सी हो गई, इक्विलेटरल ट्रायंगल। इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया ना, क्योंकि तीनों साइड इक्वल हो गई और इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गई, तो ये वाला एंगल आपका कितना हो गया 60 डिग्री, क्योंकि इक्विलेटरल के तीनों एंगल्स का जो सम है वो 60 डिग्री होता है। अब यहाँ से हमारा क्वेश्चन का सॉल्यूशन स्टार्ट होता है। देखो बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। हम क्या लिख देंगे, इफ ए ओ इक्वल है ओ बी इक्वल है ए बी, ठीक है। तो ये दोनों तो रेडियस हो गई और ए बी क्या है, कोड गिवन है, ये सारा गिवन है, ठीक है। तो फिर लिखेंगे हम therefore triangle A O B, A O B is equilateral triangle, ठीक है। So angle A O B equal to 60 degree, ये वाला एंगल आपका 60 डिग्री आ गया, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गई। तो अब हमें क्या पता है, देखो अगर सेम सेगमेंट पे मान लो ए बी एक सेगमेंट है और इस सेम सेगमेंट पे या सेम आर्क पे एक सेंटर के साथ एंगल बन रहा है और एक सर्कल के साथ बन रहा है, तो जो सर्कल के साथ एंगल बन रहा है ना वो इसका हाफ होता है, ठीक है। ये कौन सी थ्योरम में बताया हमें, थ्योरम 10.8 में, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, angle A D B is half of angle A O B, यहाँ लिख देंगे फ्रॉम थ्योरम 10.8, ठीक है, अब ए ओ बी 60 डिग्री है तो यहाँ पे हम 60 डिग्री लिख देंगे, यानी A D B is equal to half of 60 degree. काटेंगे तो कितना आ जाएगा आपका 30, यानी आपका ये एंगल कितना आ गया 30 डिग्री। ए डी बी कितना आ गया आपका 30 डिग्री, ये वाली मैं वैल्यू लिख देता हूँ इधर। ठीक है, तो एक तो यही निकालनी थी हमें major arc के साथ। ठीक है, तो एक आंसर हमारा आ गया। अब हमें minor arc के साथ और निकालना है ए सी बी। ठीक है, अब देखो angle A C B plus angle A D B equal to होगा 180 डिग्री। क्यों? क्योंकि ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, बिकॉज साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। ठीक है, जो आपकी 10.11 थ्योरम है, वहाँ से ये रिजल्ट ले लिया हमने। अब ये 30 हो गया और ये यानी 30 प्लस इस, इन दोनों को मिला करके 180 कर देंगे। तो ए सी बी तो हमें फाइंड करना है ना, ये वाला एंगल प्लस 30 डिग्री ये हमने पहले ही निकाल लिया, इक्वल टू 180 डिग्री। ठीक है, अब एंगल ए सी बी को तो मैं इधर ही रख लेता हूँ और 180 इस 30 को उधर ले जाता हूँ, माइनस थर्टी। तो angle A C B equal to one five zero, one fifty degree. एक ये आंसर हो गया और एक ये हो गया, ये minor arc के साथ, ठीक है, और ये major arc के साथ। उसने कहा था माइनर जो हमारा सेगमेंट है उसका minor arc के साथ एंगल निकालना है और major arc के साथ एंगल निकालना है, तो ये हमने दोनों निकाल दिए। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट है या कोई संशय है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर अच्छा लगा तो भी हमें कमेंट करके बताएं कि सर हमें अच्छा लगा। तो मिलते हैं अगले इसी तरह के वीडियो में। पूरी एक्सरसाइज देखने के लिए लिंक पे जाएं। Thank you friends.